सबसे पहले यहां पर प्रेम शुक्ला जी, मैं आपके साथ ही शुरुआत करूंगी। पिच आपने तैयार की, अब ऐसा लग रहा है क्या कि हर कोई इसमें बैटिंग कर रहा है?
जी नहीं Arpita जी, हर किसी का स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी का तो लंबे समय से मूल मंत्र है सबका साथ सबका विकास, उसी का विस्तार है, बटेंगे तो कटेंगे। अब अगर बटने पर किसी को रोकने की दरकार की जाए कि भाई बटिए मत, तो इस पर बांटने वालों को बुरा लग रहा है तो वो अपनी बातें रख रहे हैं, तो उनको भी अपनी बातें रखने का अधिकार है। वो उन्होंने बातें रखी कि जुड़ेंगे, अरे भाई जब बटेंगे ही नहीं तो जुड़ने की आवश्यकता क्या पड़ेगी, जब कटेंगे तब जोड़ना पड़ेगा ना। और रहीम दास जी का एक प्रसिद्ध कवि रहीम दास जी का एक दोहा है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, तोड़े से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। तो हम तो यही कह रहे हैं कि बटिए ही मत, सब एक रहिए, सब एक रहिए, नेक रहिए, देश का विकास कीजिए, देश को 2047 तक विश्व के सर्वोत्तम राष्ट्र के रूप में प्रस्तुत कीजिए। तो इस पर भी अगर किसी के पेट में मरोड़े उठ रही हो तो उसकी पेट के मरोड़ों का स्वागत है।
सर, आपने कहा कि सबके साथ सबके विकास के साथ पार्टी काम करती है और ये पार्टी का मंत्र तो है ही। keshav prasad maurya भी ये कह रहे हैं कि सबके साथ और सबके विकास के साथ ही वो चुनाव में आगे आ रहे हैं, लेकिन गिरिराज सिंह तो इसको कह रहे हैं ये नारा नहीं है, ये मंत्र है।
जी जी
तो मतलब बटेंगे तो कटेंगे, ये नारा नहीं है, मंत्र है।
जी ये मंत्र है,
तो ये मंत्र क्यों जपना पड़ रहा है?
हाँ मंत्र है,
सबके साथ सबका विकास छोड़कर बटेंगे तो कटेंगे का मंत्र क्यों?
सबका साथ सबका विकास जिस तरह का मंत्र है। नहीं Arpita जी, सबका साथ सबका विकास का ही विस्तार है, बटेंगे तो कटेंगे। तो जब सबका साथ सबका विकास जिस तरह से नहीं तो उसी में हम उसको बंटना नहीं है, एक रहना, भारत एक राष्ट्र के रूप में रहे, हम सारे भारतीय एक राष्ट्रीयता के रूप में रहे, तो इसमें क्या आपत्ति हो सकती है? बांटने पर इतनी जो है आमादगी क्यों है? इतना बांट क्यों देना चाहते हैं? जात के नाम पर, धर्म के नाम पर, प्रांत के नाम पर, भाषा के नाम पर, भूगोल के नाम पर क्यों बांटना चाहते हैं?
ठीक है, दीपक रंजन साहब क्यों बांटना चाहते हैं? वो बता रहे हैं सबका साथ सबका विकास के ही कड़ी को इन्होंने विस्तार दिया है।
देखिए Arpita जी, अगर आप यूं कहिए कि पॉलिटिकल हिस्ट्री या इतिहास का अगर अब तक का सबसे खराब कोई बयान है तो ये बयान है। एक संवैधानिक पद पर बैठे एक मठ के योगी की ऐसी बोली भाषा होनी चाहिए। अरे आपने क्या काम किया? 7.5 साल से आपकी उत्तर प्रदेश की सरकार हो गई, 10 साल से आपकी केंद्र, 10 साल मोर देन 10 ईयर्स से आपकी केंद्र की सरकार चल रही है। अरे आपने क्या काम किया? आप जनता के बीच में लेकर के जाइए, उसको बताइए कि स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, महंगाई, दवाई, पढ़ाई, सिंचाई की दिशा में आपने क्या काम किया, रोजगार की दिशा में आपने क्या काम किया। मैं समझता हूं कि इंसान को तो छोड़ दिया Arpita जी, इन्होंने भगवान को भी बांटने का काम किया है। इनके मोहन यादव जी जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, वो वहां पर कहते हैं कि जो कृष्ण की बात करेगा वही असली भारतीय है। यहाँ पर yogi adityanath जी कहते हैं कि जो राम भक्त है वही राष्ट्रभक्त है। मोदी जी जाते हो तो जगन्नाथ जी का जो है जयकारा लगवाते हैं। तो जो भगवान को बांटने का काम करे वो इंसानों का तो बांटेगा ही बांटेगा। अभी आदरणीय प्रेम भाई ने सारी बातें बताई, लेकिन वो अब तक ये नहीं बता पाए कि आखिर किसको बांटने और किसको काटने की बात करें। क्या ये बांट करके काट करके राज करना चाह रही है? हमारा हिंदुस्तान देखिए, हमारे हिंदुस्तान अनेकता में एकता का प्रतीक है, जिसका लोहा ना सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि पूरा विश्व मानता है। खुदा ना करे, भगवान ना करे, अगर हमारे हिंदुस्तानियों के ऊपर कोई आंच भी आ जाएगी ना, तो हमारे हिंदुस्तान के एक एक नागरिक, चाहे वो किसी धर्म, किसी समाज, किसी वर्ग का हो, सब एकजुट हो जाएंगे। और देखिए, ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट भी कहता है कि किसी की धार्मिक भावनाओं को भड़का करके या किसी को धर्म से, किसी की जात से आप इसको राजनीतिक लाभ नहीं ले सकते। मैं तो समझता हूं कि माननीय न्यायालय को इसमें स्वयं संज्ञान लेना चाहिए, ECI को, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को जो इनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए।
नहीं ठीक है, लेकिन दीपक रंजन जी सवाल ये उठ जाता है, चलिए मान लेते हैं कि वो राजनीतिक लाभ के लिए इस तरह के पोस्टर्स लगा रहे हैं, उनका ये तरीका हो सकता है, पिच तो उनकी थी ना, आप लोग क्यों नारे लगाकर लगातार ये आपके नारे अपने क्यों बन गए कि जो बांटेंगे वो पिटेंगे, 27 ये इस तरह के नारे क्यों जुड़ेंगे? हाँ
Arpita ji चलिए, इसमें इंडिया ब्लॉक की बहुत बड़ी जीत है कि आप एक मुख्यमंत्री की जो है आप कंपेयर कर रही हैं एक आम कार्यकर्ता से। ये बहुत बड़ी जीत है हम समाजवादियों की और इंडिया ब्लॉक की कि कम से कम एक मुख्यमंत्री ने की जो बोली भाषा थी आप उस पर ना बात करके जो हमारे कार्यकर्ता है जिसकी भावनाएं हैं इस तरीके की, हम तो जोड़ने की बात कर रहे हैं, आप किसको काटने और किसको जो है बांटने की बात करो। आप खुलासा, हम तो कह रहे हैं कि अगर वोट जुड़ेगा samajwadi party से, इंडिया ब्लॉक से, तो जाहिर सी बात है जो वोट जो है 2017 से लगातार भाई BJP की तरफ था, 24 में जो है इंडिया गठबंधन के साथ आया, वो भाजपा में जो वोट गया है अगर वो इंडिया गठबंधन के साथ जुड़ेगा या samajwadi party के प्रत्याशियों के साथ जुड़ेगा तो जाहिर सी बात हमारी प्रचंड जीत होगी। लेकिन ये बार बार मैं पूछना चाहता हूं कि ये किसको बांटने और किसको काटने की बात कर रहे हैं? क्या एक संवैधानिक पद पे बैठे हुए आदमी की बोली भाषा ये होनी चाहिए? अरे आप मुख्यमंत्री हो, आपने जो काम किया उन काम को जनता के बीच में लेकर के जाओ ना। आप उन कामों को नहीं बता पा रहे हो कि आपने 7.5 साल से 8 साल होने को आ रहा है Arpita ji, कि आपने 8 साल में आपने उत्तर प्रदेश को या देश को आपने क्या दिया? आप डबल इंजन की बात कर रहे हो, आज आपका डबल इंजन जो है उत्तर प्रदेश वासियों के लिए ट्रबल इंजन हो चुका है, ये ट्रबल हो चुका है उत्तर प्रदेश वासियों के लिए। आप उस पर बात नहीं कर रहे हो, आप बांटने काटने की बात कर रहे हो। शर्म आनी चाहिए मुख्यमंत्री जी आपको। और जाहिर सी बात है कि आप एक मठ के आप योगी भी हो और आप इस तरीके की बोली भाषा आपकी होनी चाहिए। आप भगवान को भी बांटने का काम कर रहे हो, आप कह रहे हो कि जो राम भक्त है वही देशभक्त है, वही राष्ट्रभक्त है। मोहन यादव जी कह रहे हैं जो कृष्ण का भक्त है वही जो है असली भारतीय है।
ठीक है,
कैसी बातें कर रहे हो आप? और प्रधानमंत्री जी जा रहे हैं तो जगन्नाथ जी का जो है वहां पे महिमा मंडप कर रहे हो और जगन्नाथ जी का जयकारा लगवा रहे हैं। जो भगवान को बांटने की काम कर रहा हो वो इंसान को बांटेगा ही बांटेगा। और जिस मुख्यमंत्री की बोली भाषा ऐसी हो, ये किसको। आज मैं लखनऊ पे आना चाह रहा हूँ क्योंकि हम लोग उत्तर प्रदेश में, आप बता दीजिए चाहे अमन गौतम हो, मोहित पांडे हो, रामगोपाल मिश्रा हो, ये मुख्यमंत्री की बोली भाषा के असर के रामगोपाल मिश्रा जो एक धार्मिक झंडे को नोचने के लिए एक घर में एक घर पे चढ़ गया और नीचे, अर्पिता जी आधा मिनट में और लूंगा, और कोई नीचे जो खड़े लोग मूक दर्शक बने रहे, उन्होंने उसको प्रोवोक किया, उन्होंने अर्पिता उसको चढ़ाया और कहा चढ़ जाओ, और उसकी मौत हो गई।
ठीक है, ठीक है, हाँ
मैं जिसने गोली चलाई वो भी बिल्कुल मैं उसकी वकालत नहीं कर रहा, उसके खिलाफ भी कठोर से कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन इतने जो प्रोसेशन जहां चल रहा था वहां पे पुलिस डिप्लॉय थी, हजारों आदमी की भीड़ थी, हजारों हिंदू थे वहां पे, किसी ने उसको रोकने का काम नहीं किया। उसके घर का रामगोपाल मिश्रा के परिवार का चिराग तो बुझ गया, उसके दिवाली के मोहित पांडे को पुलिस कस्टडी में मार दिया गया, अमन गौतम बेचारा मर गया, उसका क्या कसूर था?
ठीक है, ठीक है, मैं एक जवाब ले लेती हूँ प्रेम शुक्ला जी से। ठीक है, ठीक, प्रेम शुक्ला जी
तो आप बताइए किसको बांटने की बात कर रहे हैं?
जी जी अर्पिता जी,
जी, इस पर जवाब सर।
जी अर्पिता जी, नहीं सर क्या जवाब भाई? पहले बांटना चाहते ही क्यों? मेरी समझ से तो यही पर है कि अगर बांटने की का विरोध किया जाए तो इनको पीड़ा क्यों है? क्या ये बांटने वाले हैं क्या? क्या इनको बांटने का लाभ है क्या? ये बांटने के लाभांशधारी हैं क्या? जब बांटेंगे ही नहीं तो भाई जोड़ने की बात ही नहीं होगी। हम पहले ही कह रहे हैं, बांटना चाहते क्यों है? क्यों बांटना चाहते भाई? आप जो मुजफ्फरनगर दंगे करा देंगे, बांट देंगे। आप रामलला के जो है मंदिर पर हमला करने वालों का मजहब पूछकर बांट देंगे। हम उसी बांटने को रोकना चाहते हैं, तो क्या पीड़ा है आपको? अब रामगोपाल मिश्रा की बात की, लेकिन उसको किसने प्रोवोक किया जिसने गोलियां चलाई? और पहले से गोलियां क्यों चला रहा था? उसको क्या प्रोवोकेशन था? तो यही बांटना है मित्र। ना तो धार्मिक किसी का झंडा उतरना चाहिए और ना झंडा उतारने पर गोली चलनी चाहिए। तो इसमें क्यों धार्मिक, आप दोनों कहिए ना कि किसी के मन में इतना जहर किसने भर दिया कि एक झंडा उतारते ही गोली मार दे रहा है, उसको कौन प्रोवोक कर रहा है? उसको प्रोवोक करने वाले पे आप शांत हो जाएंगे, मां भारती को डायन कहने वाले को आप मंत्री बना देंगे। इससे अधिक जो है बांटने का कुकर्म क्या हो सकता है कि मां भारती के लिए अपशब्दों का प्रयोग करने वाला आपका माननीय मंत्री बन जाता है। इसी को कहते हैं बांटना। हम उसी बांटने का विरोध कर रहे हैं। क्यों बांटना चाहते भाई इस देश को धर्म के आधार पर? क्यों बांटना चाहते प्रांत के आधार पर? क्यों बांटना चाहते भाषा के आधार पर? क्यों बांटना चाहते जाति के आधार पर? मत बांटिए, हर किसी को भारत और भारतीय के रूप में ट्रीट कीजिए। तो इसमें क्या आपत्ति है भाई?
नहीं, लेकिन प्रेम शुक्ला जी वो ये भी कह रहे हैं कि एक मुख्यमंत्री ऐसे कैसे कह सकता है, बटेंगे तो ठीक है, आप ये समझाना चाह रहे हैं कि सबको साथ रहना है।
इसमें इतना जो है सियापा करने की आवश्यकता क्या है? क्यों नहीं कहेगा मुख्यमंत्री? कहेगा
सुनिए, आप कह रहे हैं सबको साथ रहने की जरूरत है, फिर कटने की बात क्या है उसको जरा स्पष्ट कीजिए।
जी जी
बटेंगे तो कटेंगे का अर्थ क्या है?
नहीं, इसीलिए कह रहे हैं, निश्चित तौर पर बटे थे, इसलिए इस देश में 15 लाख हिंदू कटे थे। इस देश को धर्म के आधार पर बांटने का काम जिन्ना ने किया। मोहम्मद आजम खां के पूर्वज मोहम्मद अली जिन्ना ने इस देश को बांटने का काम किया, जिसके कारण 15 लाख से अधिक लोग कटे। इसको बांटने का काम जब खालिस्तान के नाम पर किया गया तो 10,000 सिखों का नरसंहार हुआ और नरसंहार करने वाले कांग्रेस के लोगों को जो है पुरस्कृत किया गया।
तो सीधा गेम ठीक है, मतलब वो जातिवाद में इसको जोड़ रहे हैं, वो जाति के आधार पर बांटकर जीत दर्ज कराना चाहते हैं।
तो ये गलत हुआ।
आप ये कह रहे हैं कि जाति पर मत बटो, हिंदू मुस्लिम के आधार पर बटो।
नहीं नहीं, जाति के आधार पर भी नहीं, भारतीय के नाम पे मत बंटो भाई, भारतीय बनकर रहो। उन्होंने कुछ नहीं कहा ऐसा कि आप धर्म के आधार पर मत बंटो। हम तो कह रहे जाति के किसी भारत और भारतीय एक रहे, इसमें क्या आपत्ति है इनको? ये तो जो है इस आधार पर बांटते हैं कि श्रीमान राहुल गांधी दक्षिण में जाते हैं और कहते हैं उत्तर के लोगों की बुद्धि नहीं होती है। इनका अलाई पार्टनर डीएमके कहता है उत्तर के लोग गंदे होते हैं। तो ये क्यों बांट रहे हैं भाई? दक्षिण उत्तर भी क्यों बांटना चाहते हैं, पूरब पश्चिम भी क्यों? इनका एक जो है सैम पित्रोदा कहते हैं उत्तर के लोग अफगानियों से मिलते हैं, दक्षिण पूरब के लोग चीनियों से मिलते हैं। ये बंटवारा है कि आप नस्ल के आधार पर बांट देते हैं, प्रांत के आधार पर बांट देते हैं, आप जाति के आधार पर बांट देते हैं, आप भाषा के आधार पर बांट देते हैं।
सर इसको क्या सीधे से ऐसा समझ ले सीधे तौर पर कि क्योंकि akhilesh yadav कह रहे हैं कि एक लैब में तैयार किया हुआ ये नारा है जिसको आप अब कह रहे हैं कि ये मंत्र भी है, तो क्या ये मंत्र हरियाणा में चल गया इसलिए आपको लगा कि ये बढ़िया मंत्र है, इसी में सवार होके ये 9 सीटों के नैया पार की जा सकती है?
हम उस बंटवारे का विरोध कर रहे हैं, तो क्या गलत कर रहे हैं? जी देखिए, इस देश के संविधान निर्माता क्या लैब में बैठे हुए थे? इस देश के संविधान निर्माता जब इस देश की एकता के सूत्र में पिरोने की बात कर रहे थे तो akhilesh yadav को लग सकता लैब में बैठे थे, लेकिन इस देश की संविधान सभा ने भी इस देश को भाषा, प्रांत, जाति सबसे ऊपर उठकर एक होने की बात कही है और इस संविधान के प्राक्कथन में है। अगर akhilesh yadav ने इस देश के संविधान का प्राक्कथन भी नहीं पढ़ा है तो उन पर मुझे दया आने के अलावा और कुछ नहीं कर सकता मैं।
ठीक है, मैं आगे मेहमानों के पास भी बढ़ रही हूँ। एक छोटा सा रिएक्शन जरा अनुपम जी से भी लूं। अनुपम जी, आपको भी लगता है क्या कि ये लैब में तैयार किया हुआ नारा है और फिर अब बाकियों की भी क्या लैब तैयार हो गई है एक लैब को देखकर कि वो भी अपने नारे तैयार कर रहे हैं, सबके नारे लैब से निकल रहे हैं?
देखिए अर्पिता जी, आमतौर पे मेरा ये मानना है कि हमारे देश में वोट लेने के दो मेजर ब्रॉड तरीके रहे हैं। एक है सकारात्मक उम्मीद पैदा करना और दूसरा है नकारात्मक भय पैदा करना। सकारात्मक उम्मीद पैदा करना आसान काम नहीं है, कठिन काम है। उसके लिए मेहनत चाहिए, समझ चाहिए, अच्छी नीयत चाहिए। उसके लिए आपको आम जनता से जुड़े जो मुद्दे हैं उन पर समझ होनी चाहिए, रोजी रोटी रोजगार की बात होनी चाहिए, गरीबी मुखमरी मिटाने की बात होनी चाहिए, समाज देश कैसे सशक्त हो उसका खाका, उसकी कार्ययोजना होनी चाहिए। सकारात्मक उम्मीद पैदा करना वो कभी भाजपा का फोटे रहा ही नहीं है। भाजपा जैसी पार्टियां भारत ही नहीं दुनिया में कहीं पे भी जो राज करती है वो नकारात्मक भय पैदा करके ही राज करती है। कैसे करती है? वो देखो कोई घर में घुस जाएगा, कोई तुम्हारी संपत्ति लेके चला जाएगा, कोई मंगलसूत्र छीन के चला जाएगा। और ये जो इस तरह के नारे हैं, नारे क्या इनका तो देखिए मोदी जी अपने भाषण के समय हाथ कितना उठाएंगे वो भी किसी लैब में ही तय होता है। ऑर्गेनिक और नेचुरल तो ये है ही नहीं, दुनिया का कोई भी फासिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनिक और नेचुरल नहीं होता है।
शीर्ष से कुछ लैब में तय होता है और उसको बिल्कुल नीचे तक प्रसारित कर दिया जाता है, बाकी किसी को सोचने समझने की इजाजत नहीं होती है। लेकिन जहां तक देखिए इस नारे की बात है, बड़ा विरोधाभास से भरा हुआ भाजपा का लगभग हर नारा होता है। अब ये इस नारे के मूल में क्या है? मूल में देखिए बातें और इंटरप्रिटेशन कितना भी सुंदर प्रेम जी रख रहे हो, लेकिन असल बात है कि उसमें एक कोनोटेशन है। देश में कोई आदमी कहेगा ही नहीं कि सबको बंटना चाहिए। कोई भी जो राजनीति में है या नहीं है, सब कहेंगे कि सबको एकजुट रहना चाहिए, हिंदुओं को एकजुट रहना चाहिए, मुसलमानों को एकजुट रहना चाहिए, हर बिहारी को, हर गुजराती को एकजुट रहना चाहिए, हर भारतीय को एकजुट रहना चाहिए, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इनके नारे में एक कोनोटेशन है, वो है कि एकजुट तो होना है लेकिन किसी के खिलाफ एकजुट होना है, देश को मजबूत करने के लिए नहीं, समाज से सौहार्द बढ़ाने के लिए नहीं, किसी के खिलाफ लड़ने के लिए एकजुट होना है। अगर नहीं एकजुट हो गए तो खत्म हो जाओगे। इसके पीछे भय है, डराने की साजिश है। भाजपा की पूरी राजनीति का आधार ही ये है कि मुसलमानों को ललकारना है और हिंदुओं को डराना है, यही करके ये राजनीति करते हैं। लेकिन विरोधाभास क्या है, मैं ये देखिए आपको बताता हूं। विरोधाभास ये है कि ये लोग एक क्षण तो कहेंगे कि देश सुरक्षित हाथों में है और अगले ही पल कहेंगे कि उस देश के 80% से ज्यादा बड़ी आबादी जो हिंदुओं की है वो असुरक्षित है, वो खतरे में है। भाई हिंदू खतरे में है और देश सुरक्षित हाथों में है, मतलब ये विरोधाभास अजीब है इनका। विरोधाभास अजीब है कि कहेंगे कि पूरी दुनिया में मोदी जी का डंका बज रहा है और एक दिन कोई बीबीसी, वॉशिंगटन पोस्ट की कोई रिपोर्ट आ जाए तो अगले ही पल कह देंगे कि पूरी दुनिया षड्यंत्र रच रही है मोदी जी के खिलाफ। तो इस तरह का विरोधाभास जो है वो सिर्फ भाजपा में ही एग्जिस्ट करता है। और भाजपा के समर्थक जिनको पूरा एक प्रोपेगेंडा मशीनरी के जरिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के जरिए फीड किया जाता है, एक किसी अदृश्य ताकत के प्रति भय दिखाया जाता है, डराया जाता है और डर के नाम पे वोट का कारोबार होता है, सिर्फ ये काम करती है। अगर भाजपा पे सिर्फ इतना प्रतिबंधित हो जाए, अगर इस देश के चुनाव आयोग, न्यायपालिका, मीडिया बस इतना सुनिश्चित कर दे कि ये बांटने का, जहर फैलाने का काम ना करे, तो ये अगले दिन ये पार्टी खत्म हो जाएगी, अगले दिन इनके पास कुछ बचेगा नहीं। इस देश की हर पार्टी जो है कोई भी हिंदू विरोधी नहीं है। और सबसे बड़ी बात है कि ये जो भाजपा है ये भी कोई हिंदुओं की पार्टी नहीं है।
ठीक है,
इनको हिंदू आस्था से, हिंदुओं से कोई लगाव नहीं है।
ठीक है,
हिंदुओं से लगाव होता तो भाई हमारा, मैं एक छोटा सा उदाहरण अर्पिता जी आखिरी आपको देता हूं।
जी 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 जी, हाँ,
देखिए मैं गांव से आता हूं, हमारे गांव में ना, गांव के पंडित जी कह देते हैं कि इस दिन आपको बाहर नहीं जाना चाहिए, दिल्ली की तरफ यात्रा नहीं करनी चाहिए, तो हमारा पूरा परिवार रोक देता है कि पंडित जी की बात मान लेते हैं। इनको देखिए, हिंदू धर्म के सबसे बड़े पंडित जी जो है, जो शंकराचार्य है, उन्होंने कहा कि आप इस दिन भूमि पूजन मत करिए, ये दिन सही नहीं है, मुहूर्त सही नहीं है।
हिंदू भावना आहत होनी चाहिए थी कि नहीं होनी चाहिए थी? और अगर इनको हिंदुओं से लगाव होता तो ये 5 अगस्त को वो काम नहीं करते। लेकिन उन्होंने 5 अगस्त को क्यों किया भूमि पूजन? इसलिए किया क्योंकि 5 अगस्त को कश्मीर में 370 हटाया गया था। इनके लिए धर्म सिर्फ राजनीति का माध्यम है, कुछ नहीं है, कोई लगाव नहीं है हिंदुओं से। इनको देश से, देश की जनता से, देश को बांटने के लिए नारे लाते हैं, देश को बांटने के लिए पॉलिसीज और एजेंडा लाते हैं।
ठीक है सर, फिर देखिए अब राम मंदिर पर मत जाइए, फिर कांग्रेस पर भी सवाल उठने लगते हैं।
और जब तक इस देश में कांग्रेस है तब तक ऐसे इसमें ये सफल नहीं होंगे।
आप तो राम के अस्तित्व पर ही सवाल उठाते थे, इसलिए भी तो सवाल उठते हैं ना सर, उस पर मत जाइए, नहीं तो फिर नहीं उधर फिर आप पे भी छींटे आएंगे सर, दूसरी तरफ अगर पत्थर फेंकेंगे आप।
नहीं, आप पूछिए, सवाल पूछिए, जरूर सवाल पूछिए, हम तो सवाल से कभी नहीं भागेंगे अर्पिता जी।
ठीक।